मूवी के स्टार्ट में हमल मोस्ट दस साल की छोटी सी प्यारी सी बच्ची को देखते हैं इस बच्ची का नाम सोफी था जो कि एक अजायलम में रहती थी क्योंकि उसके पैरंट्स की डेथ हो गई थी सोफी को नीद ना आने की बिमारी थी इसलिए वो पूरी रात जाकर गजारती थी और अजायलम में पिड़ती रहती थी क्योंकि उसे पूरी रात ही नीद नहीं आती थी और हर बच्चे की तरह उसका भी एक डर था कि एक बाबाजी हैं जो रात के अंधीरे में आते हैं और बच्चों को उठा कर ले जाते हैं और फिर वो इन बच्चों को मार कर खा लेते हैं एक रात जब सब सो रहे होते हैं तब विंडो के पास से उसे बिल्ली की आवास सुनाई देती है अब क्योंकि उसे ने नहीं आ रही थी इसलिए उसे देखने के लिए बाहर जाती है वो जब بالकनी में होती है तो देखती है कि कुछ बिलियों ने डस्ट बीन को गिरा दिया है फिर सड़न वो देखती है कि बिल्डिंग के पीछे से एक जाइंट कहा डस्ट बीन को उठा कर उसकी जगह पर रख देता है इसके बाद building के पीछी से एक काफी बड़ा giant बाहिर आता है Sophie उस giant को देख चुकी थी और वो भी Sophie को देख चुका था उसे देख कर वो डर जाती है और जल्दी से अपने विस्टर पर चली जाती है लेकिन वो जाइंट विंडो से हाथ अंदर डाल कर सोफी को उठा लेता है और उसे अपने साथ ले जाता है हम दिखते हैं कि ये जाइंट इंसानों के सामने नहीं आता था और जब उसके रास्ते में कोई इंसान आता था तो वो किसी ना किसी तरह खुद को चुपा लेता था और फिर सबकी नजरों से बचते हुए वहाँ से निकल जाता है फिर वो सोफी को भी अपने साथ लेकर एक दूसरी दुनिया में आ जाता है और ये दुनिया थी जाइंट्स की दुनिया यानि यहाँ पर सिर्फ जाइंट्स रहते थे सोफी दिखती है कि ये तो एक काफी बड़ा घर है और वहाँ की हर एक चीज जाइंट्स की तरह ही बड़ी थी Sophie वहां से भागने की कोशिश करती है जिस पर वो giant कहता है कि यहां से भागने का कोई भी रास्ता नहीं है इसलिए तुम यहां से कहीं भी नहीं जा सकती यह सुनकर वो डर जाती है वो notice करती है कि यह एक बुड़ा giant है वो giant Sophie को एक प्यान पर लग देता है और बोलता है कि मुझे बहुत भूख लग रही है मुझे इतनी भूख लग रही है कि मुझे से वो कंट्रोल ही नहीं हो रही है सोफी समझ रही थी कि ये जायंट मुझे हिकाने वाला है वो वहाँ पर और भी जायंट्स की हसने की आवा़ाजों को notice करती है इसलिए वो उस बुड़े जाइंट से पुछती है कि क्या यहाँ पर और भी जाइंट्स है जिस पर वो बुड़ा जाइंट कहता है कि जी हाँ यहाँ यहाँ पर और भी जाइंट्स है और वो सारे जाइंट्स कैनेबल है यानि वो इनसानों को कच्चा ही का लेते हैं क्योंकि उन्हीं किसी भी इंसान पर तरस नहीं आता और जो भी उनकी हाथ लग जाता है वो उस इंसान को निगल जाते हैं ये सुनकर सूफी और ज्यादा डर जाती है इसलिए वो बुड़े जाइंट से पुछते हैं तो क्या आप भी मुझे खा लेंगे जिस पर वो बुड़ा जाइ जाइंट से भुछती है कि अगर आप इंसानों को नहीं खाते तो फिर आप मुझे यहाँ पर क्यों लेकर आएं जिस पर वो बुड़ा जाइंट कहता है क्योंकि तुमने मुझे देख चुलिया था और तुम मेरे बारे में वहाँ पर किसी को बता देती जिससे मेरी जान ख पर तरस नहीं आएगा यह कहकर वो बुड़ा जाइंट सोफी को एक बोट पर रख देता है और उसे कहता है कि तुम थोड़ी देर रेस्ट कर लो लेकिन सोफी को तो नेंदी नहीं आती थी फिर वो दिखती है कि वो जाइंट अपने बैक से बड़ी बड़ी बाटल्स निक के पास थी इस बुक में बहुत सारी कहानिया लिखी हुई थी बुड़ा जाइंट उन कहानियों को पढ़ने लगता है जिस पर सोफी को नेंदा जाती है इसके बाद वो बुड़ा जाइंट एक बाटल लेता है और उसमें से एक ड्रीम बाहर निकालता है इतनी दिर में काफी बड़ा जाइंट था सोफी उस जाइंट को कहती है कि प्लीज मुझे यहां से जाने दो लेकिन वो जाइंट सोफी की एक नहीं सुनता और वो उसी निगल जाता है इसकी फोरण बाद सोफी की आँक खुल जाती है इसका मतलब यह था कि सोफी एक ड्रीम देख रही थ जागने के बाद वो उस बुड़े जाइंट से बुछती है कि मुझे पता है यह आपने किया है ना क्यूंकि ना तो मुझे नींद आती है और ना ही मुझे ड्रीम जाते हैं लेकिन आपने यह जो मुझे ड्रीम दिखाया है यह तो बो ट्राउना था जिस पर जाइंट कहता है कि मुझे ऐसा करना पड़ा और मैंने ऐसा इसी लिए किया है ताकि मैं तुम्हें ये बता सकूं कि बाहरे लिए कितना खत्रा है इसी वज़ें से तुम्हारे लिए बैटर होगा कि तुम यहीं पर ही रहो और वाक की ही ये उस बुड़े जाइंट की निस्बत काफी बड़ा था वो जाइंट आते ही बुड़े जाइंट से पुछता है कि बताओ तुम किस से बात कर रहे थे बोने अब यहाँ पर सारे जाइंट बुड़े जाइंट को बोना कहती थे क्योंकि वो साइज में सबसे ही चोटा था बुड़ा जाइंट जवाब देता है कि नहीं तो मैं तो किसी से बात नहीं कर रहा था इसी दुरान सोफी भी कहीं पर छुप जाती है इस बड़े जाइंट के हाथ पर चोट लगी थी इसलिए वो पट्टी करवाने के लिए बुड़े जाइंट के पास आया था अग क्योंकि वो जाइंट कहने बलता इसी वज़े से उसे उस घर में से इनसान की खुश्बू आती है इसलिए वो वहाँ पर पड़ी हर एक चीज़ को देखने लगता है तभी सोफी उस सबजी के अंदर चली जाती है जब वो बुड़ा जाइंट खाता था और जब वो जाइंट उस सबजी को स्मेल करता है तो उसे उसमें से इनसान की खुश्बू आती है आज से पहले इस जाइंट ने कभी भी ये सबजी नहीं खाई थी लेकिन आज उसे इस वेज़ेटेबल में से अच्छी खुश्बू आ रही थी इनसान की खुश्बू आ रही थी क्योंकि उसमें सोफी जो थी इसलिए वो जाइंट उसे खाने लगता है ये देखकर वो बुड़ा जाइंट कहता है कि रुको तुम ये नहीं कहा सकते क्या तुम भूल गई हो कि तुम वेज़ेटेबल नहीं खाते जिस पर वो जाइंट कहता है कि हाम मैं ये बात कैसे बूल गया कि मैं तो सबजियां खाता ही नहीं हूँ इसलिए वो सबजी को फैंक देता है और सोफी की जान बच जाती है इसके बाद वो जाइंट वहाँ से चला जाता है फिर उस बुड़े जाइंट को कहीं पर जाना था और सोफी उसे पुछती है कि आप कहां पर जा रहे हैं जिसपर वो बुड़ा जाइंट कہता है कि मैं किसी जरूरी काम से जा रहा हूँ वो पूछती है कि कौन सा जरूरी काम लेकिन वो उसे कुछ भी नहीं बताता फिर वो सोफी के काफी फोर्स करने पर उसे बता ही देता है कि मैं ड्रीम्स को पकड़ने जा रहा हूँ फिर सोफी उसे काफी कहती है कि मुझे भी अपने साथ लेकर जाए लेकिन वो उसे अपने साथ नहीं ले जाना चाता था क्योंकि बाहर जो जाइंट्स सो रहे थे अगर वो जा गए उन्होंने सोफ़ी को देख लिया तो बहुत बुरा होगा इसी वज़े से वो किसी भी किसन का रिस्क नहीं लेना चाता था लेकिन सोफिय उसे काफी इंजिस्ट करती है इसलिए वो उसे अपनी साथ ले जाने के लिए एगरी हो जाता है जब वो बाहिर आते हैं तो देखते हैं कि वो सारे जाइंट्स गहरी नेंसो रहे हैं इसलिए ये दोनों उनके बीच से ही गुजरना चाते थे लेकिन इतनी ही देर में उन सारे जाइंट्स की आँख खुल जाती है और वो बुड़े जाइंट्स को परेशान करने लग जाते हैं कि बोने तुम कहां पर जा रहे हो जिस पर वो कहता है कि मैं तो अपने काम पर जा रहा हूं जिस पर वो जाइंट्स कहते हैं कि हम नहीं चाते हैं कि तुम यहां से निकल कर बाहर जाओ इनसानों की दुनिया में जाओ क्योंकि अगर इन्सानों को हमारे बारे में पता चल गया तो हमारी जान खत्रे में पढ़ जाएगी वो सारे जाइंट्स बुड़े जाइंट को बहुत ज्यादा तंग करते हैं और तबी मौके का फाइदा उठा कर सोफी एक गाड़े में छुप जाती है लेकिन तबी बुड़ा जाइंट आस्मान की तरफ इशारा करके कहता है कि वो देखो सब देखते हैं कि आस्मान पर बादल बने हैं और बारिश होने वाली है असल में उन सारे जाइंट्स को पानी से डर लगता था क्योंकि उन्हें वाटर फोबिया था और तबी वहाँ पर बारिश होने लगती है और वो सारे जाइंट्स जाकर छुप जाते हैं तब मौके का फाइदा उठा कर वो दोनों यानी बुड़ा जाइंट और सोफी वहाँ से चले जाते हैं वो लोग माउंटेंस पर चड़ने लगते हैं चलते चलते वो बादलों से भी काफी आगे निकल जाते हैं सोफी कहती है कि यहाँ से तो देखने में ये स्टार्स बहुत ही प्यारे लग रहे हैं बुड़ा जाइट कहता है कि मैं तो इनका म्यूजिक भी सुन सकता हूं ये सुनकर सोफी कहती है कि मुझे तो यकिन नहीं आ रहा आपकी बातों पर बुड़ा जाइंट कहता है कि यही सच है बेटा तुम्हें मानना होगा इसके बाद वो लोग एक लेक के पास पहुंच जाते हैं जिसके पास एक काफी बड़ा और खुबसूरा ट्रे था बुड़ा जाइंट पानी में कोच जाता है और उनके साथ सोफी भी कोच जाती है दोनों फिर लेक के दूसरे किनारे पर पहुंच जाते हैं और ये होती है ड्रीम्स की दुनिया क्योंकि ड्रीम्स उस ट्री से यहां पर कतरों की तरह गिरते हैं और बुड़ा जाइंट इने पकड़ने के लिए ही यहाँ पर आता है। फिर वो दोनों मिल कर बहुत सारे ड्रीम्स पकड़ लेते हैं। इन खुआबों में अच्छे और बुरे दोनों ड्रीम्स ही थे। इन ड्रीम्स को पकड़ कर फिर ये लोग वापिस जाने लगते हैं। ये दोनों अब एक दूसरे के काफी अच्छे फ्रेंड बन गए थे और एक दूसरे के साथ काफी खुश थे। बुड़ा जाइंट उसे अपनी दुख भरी कहाने भी सुनाता है कि यहाँ पर सारे जाइंट्स मुझे बोना कहते हैं। लेकिन फिर वो एक बात सोचकर खुश हो जाता है कि मुझे यहाँ पर कोई ऐसा भी मिला था जो मुझे बिग फ्रेंडली जाइंट कहता था। यह सुनकर सोफी कहती है तो आज सी मैं भी आपको बिग फ्रेंडली जाइंट यानि बी फजी ही कहूँगी। पारे में आपको किया आपकी पैरंट्स ने बताया था जिस पर वो जाइंट यानि बी फजी कहता है कि जाइंट्स के पैरंट्स नहीं होते फिर वो बी फजी से उसकी एज पूछती है कि आपकी उम्र कितनी है बी फजी जवाब देता है कि जितनी उम्र इस दुनिया की है यानि जब से ही दुनिया बनी थी तब से ही जाइंट्स भी बन गए थे। लेकिन ये इस दुनिया में ही इंसानों से चुप कर रहते हैं दिवारों के पीछे। फिर वो दोनों वापिस जाने लगते हैं। सोफी अचानक पूछती है कि मेरा ब्लैंकेट कहाँ पर है। असल में सोफी का ब्लैंकेट जाइंट्स की दुनिया में ही रह गया था। और इस बात की वज़े से बीएफजी परेशान हो जाते हैं। इसलिए वो सोफी को कहते हैं कि अब मैं तुम्हें अपने साथ नहीं ले जा सकता। क्योंकि अब तक उन जाइंट्स को बता चल गया होगा कि मेरे साथ कोई इनसान भी है। और यहां पर बीएफजी सोफी को एक बात बताता है कि बहुत सालों पहले मुझे एक बच्चा मिला था और वो भी इतना ही प्यारा और इनोसेंट था जितनी के तुम हो और तुम्हारी तरह उसने भी मुझे देख लिया था। इसी वज़े से मैं उस बच्चे को भी जाइंट्स की दुनिया में ले गया और उसी बच्चे ने मुझे पढ़ना सिखाया और यह जो जैकिट तुमने पहन रखी है यही मेरे उसी मासूम छोटे से फ्रेंड की है लेकिन इससे पहले कि मैं उस बच्चे को उसकी दुनिया म जाने का फैसला करता है हलांके सोफी उन्हें काफी मना करती है यहां रुकने पर उसके साथ चलनी के जिद़ करती है लेकिन वो जाइंट इस बार उसकी बात नहीं मानता तब बि-एफजी उसे एजाइला में छोड़कर वहां के सुद्रा नहीं चाहती थी इसलिए वो बाल लोगों के लिए वेट कर रहे थी क्योंकि सारे जाइंट्स जान चुके थे कि बुड़े जाइंट के पास कोई इंसान है इसलिए सारे जाइंट्स अब जानना चाहते थे कि वो इंसान कौन है कहां पर है इसलिए वो ब्लैंकिट की खुश्बू की मदद से बीएफजी के घर क को चेक करते हैं और सारे समान की तोड़ फोड़ कर देते हैं लेकिन बीएफ जी उस ब्लैंकिट को जला देता है जिसमें सोफी की खुश्बू थी फिर वो उन सारे जाइंट्स को अपने घर से जाने के लिए बोलता है सोफी वहां दिवार पर लगी एक पिचर को देखती है जो कि प्रिंसिस की पिचर थी उस पिचर को देखकर सोफी को एक आइडिया आता है और वो बीएफ जी को कहते है कि आप प्रिंसिस के लिए एक ड्रीम बनाएं और उस ड्रीम में आप ये बताना कि जाइंट्स की एक दुनिया पाई जाती है इसी दुनिया में और वो सारे जाइंट्स इतने खतरनाक हैं कि बच्चों को मार कर खा लेते हैं और इसी ड्रीम में आप हम दोनों को भी शामिल कर लेना ताकि जब हम प्रिंसिस के सामने जाएं तो वो हमें पहचान लें ये सुनकर BFG ऐसा ही करता है और वो जाइंट्स की दुनिया में रहने वाले सारे ज ड्रीम डाल देते हैं और प्रिंसिस वो सब कुछ देख लेती है जो ये प्रिंसिस को दिखाना चाहते थे प्रिंसिस की जब आँख खुलती है तो वो बहुत ज़्यदा डरी हुई होती है क्योंकि ये एक ड्राउना ड्रीम था क्योंकि जाइंट्स बच्चों को खा रहे थ प्रिंस्ग के बारे में अपने केयर टेकर को भी बताती है जिसपर वो केयर टेकर कहती है कि आफ विकर मत कीजिए ये आपका शिर्फिक ड्रॉंबना ड्रीम था लेकिन जब वो न्यूस पेपर पढ़ती है तो कहती है ये तो बहूत अजीब बात हो गई क्योंकि कल राद बहुत सारे बच्चे मिसिंग हो गए थे अपने अपने घरों से और ये सिम वैसा ही हुआ है जैसा आपने ड्रीम देखा है तब ही प्रिंसिस कहती है कि परदे हटाओ और परदे हटाते ही विंडो पर सोफी खड़ी हुई थी असल में ये चीज़ भी उनोंने ड्रीम में ड्ल दी थी और उसमें BFG को भी डाल दिया था तब सोफी उन्हे BFG के बारे मी बताती है और साथ-साथ वो प्रिंसिस से प्रामिस भी लेती है कि आप मुझ से वादा करें कि आप BFG को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगी तब BFG प्रिंसिस के सामने आता है और तमेज से उनके सामने जुक जाता है तब प्रिंसिस भी अपने प्रॉमिस को पूरा करते हैं अच्छा यहाँ पर जाइंट्स की ना एक फनी बात भी थी फिर यह लोग सारी बात प्रिंसिस को बता देते हैं कि जाइंट्स की दुनिया में 9 बड़े बड़े जाइंट्स ऐसे हैं जो इनसानों और बच्चें को पकड़ कर खा लेते हैं इसलिए प्रिंसिस उनकी हेल्प करने के लिए तयार हो जाते है और अपनी एक पूरी आर्मे तयार कर लेती है जो कि BFG की मदद से अपने हलिकॉप्टर्स में बैट कर जाइंट्स की दुनिया के लिए निकल जाते हैं अब इन्होंने यहां पर एक प्रॉपर प्लैन बनाया हुआ था इसलिए वो प्लैन के मताबिक एक जगा पर रुख जाते हैं क्योंकि यह पूरी तयारी के साथ उन पर अटैक करने के लिए आये थे प्लैन ये था कि BFG एक ड्रीम बनाएंगे और उस ड्रीम में BFG इन जाइंट्स के लिए शर्मिंदगी और पच्तावा डालेंगे उनके बुरे कामों के लिए जो उन्होंने किये थे और BFG ऐसा ड्रीम बना भी लेता है लेकिन जैसे ही BFG ड्रीम को उन जाइंट्स में डालने के लिए जाता है तब उन्हें याद आता है कि ड्रीम डालने वाले चीज़ तो मैं प्रिंसिस की महल में ही चोड़ाया हूं और उस चीज़ की बगएर ऐसा करना रिस्की था क्योंकि उन जाइंट्स के पास जाना था लेकिन सोफी की मत करकि उस ड्रीम वाले जार को उस जगा पर लेकर चले जाती है जहांपर वो जाइंट्स सो रहे थे लेकिन इससे पहले कि सोफी उस जार को तोड़ पाती उन जाइंट्स का लेडर उट जाता है और वो जैसे ही सोफी को पकड़ने वाला होता है सोफी उस जार को तोड़ देती है और ये ड्रीम उन जाइंट्स की नींद में चला जाता है जो भी सो रहे थे और जब वो जाइंट्स जाकते हैं तो उन्हें अपने बुरे काम पर शर्मिंदगी होती है लेकिन जो जाइंट्स का लेडर था वो तो जाक रहा था इसलिए उसे कोई भी बच्तावा और शर्मिंदगी नहीं होती और इसलिए वो सोफी पर अटैक कर देता है लेकिन तबी बीएफजी उस जाइंट के सामने आ जाते हैं अब क्योंकि बीएफजी बहुत चोटे थे इसलिए वो जाइंट उन्हें अपने हाथ में उठा लेता है लेकिन जैसे ही वो बीएफजी को मारने लगता है प्रिंसिस की पूरी आर्मी हेलिकॉप्टर के साथ वहाँ पर आ जाती है और वो लोग सारे जाइंट को पकड़ कर अपने साथ ले जाते हैं और उन्हें समंदर के बीच में एक आईलाइंट पर छोड़ दिया जाता है अब क्योंकि इनकी चारों दरफ पानी था और ये तो पानी से डरते थे इसलिए वो वहाँ से बाग नहीं सकते थे और इसलिए अभी हमेशा के लिए यहाँ पर फज गए हैं प्रिंसेज उन जाइंट के लिए वहाँ पर सबजी की बीच भी फैंक देती है ताकि ये जाइंट उन बीचों की मदद से वहाँ पर सबजी हुगाएं और सारे जिन्दगी ये वो सबजी ही खाएं अब क्योंकि उन जाइंट को ये सबजी पसंद नहीं थी लेकिन अब ना चाहते हुए भी उन्हें ये सबजी खाने परनी थी और पूरी जिन्दगी इसी आइलैंड पर रहकर ये सबजी ही खानी है इसके बाद हम सोफी को देखते हैं जो बजाइला में नहीं रहती बलके प्रिंसिस के महल में रहती है और यहां पर सोफी बहुत खुश होती है और वो जब चाहे बीएफ जी से बात भी कर सकती है क्योंके बीएफ जी ने बताया था कि वो इस दुनिया की सारी आवाजें सुन सकते हैं दूसरी दरफ बीएफ जी जो केब जाइट्स की दुनिया में बिल्कुल अकेले रह गए हैं जिन्होंने जाइंट्स की दुनिया में उस सबजी के इलावा और भी बहुत साथी वजेटेबल्स उगा ली हैं। और वो भी अपनी लाइफ में बहुत खुश है। सोफी हर सुबह जाकर विंडो पर आती है और BFG को गुड मॉर्निंग कहती है। जिससे BFG सून लेते हैं और उसका जवाब देते हैं। और ये प्यारी सी मुवी यही पर एंट हो जाती है। थेंक्यू फर वाचिंग।